कि अपार सेकेंड सम करांगे हां सेकेंड कोस्टन निगा कंस्ट्रक्ट एन आइस केस्ट राइंगल इन विच दा लेंथ ओफ इडिस एक्वाइब साइड्स इस इस इक्वाइब सेंटिमीटर एंगल पेट्वीन देम इजे वान हंडर टैंड डिगर हां चीज दा मतलब किया ह आइस केस सेंगल डी फोकल पटे के दूसा इक्वाहन दिया ट्रट गिया ऐसे प्राइंगल बना नहीं है किया जिस वीचे मांदफ ऑने संग मां तो एंकल पर नहीं है उदी आपर दो साइट आगे नहीं है 6.5 और 6.5 और और तुसे साइट आप नहीं है उदे विचकार किने डिगरी ते एंकल लेना मां वन डर 10 ता जिसता बच्छों आप मैं रख चित्यार किती है या 6.5 6.5 हां जी तो नहीं कहा इदे विचकार तुसे जाना मां मंडर 10 डिगरी ता एंकल ठीए बच्छों साइट को रख त्यार होगी है उना अपा एकुरेट ट्राइंगल ड्रा करांगे ए मैं ए बी सी ना रखिया उसी पी क्यों आर्वी राक्सा दे जो प्यूंकि इत्षी ना गिवन नहीं है कि ए वसी जड़े मच्छी ट्र लाना राक सकते हैं उना पां एकुरेट ट्राइंगल ड्रा करांगे ए मैं पहला परमांगे 6.5 मैं बच्छों पर 6.5 लें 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 लगया 6.5 ठीया हां जी जा ना गिराता आपा बी सी बी ओ सी 6.5 सेंटिमीटर ठीया बच्छों होना अपा लमांगे वान अंडर टैंड डेरी दा एंगल हाँ बच्छों अपा बान टैंड डी दा एंगल ड्राइं लगया ए बच्छों डी नाम देना सारे ना एंगल डाने यह जोड़ा पाको पर कारते नाल एंगल नहीं बांसाद आपा बना मागे यह बच्छों माँ बांसा बना माँ आप पर एंडर टैं डी डी दी एंगल लेक्स्ट अउनदा पापे 6.5 डी अख लाम गए आपने 6.5 दीख आर्क लमा गए, 6.5 तीट यह रहा रहा है, अद्धियों आर्क है अधियों मुझे अपने लग दिया, कि लाइन शोटी है, आपा लाइन बड़ी कर सकते हैं ठीक है जे बड़ी होगी तामी कोई करनी है शोटी है कुसी बड़ी नू कर लो ठीक होना अपा इदा नाखी रहता हैंगे ए एदा नाखी रखता है ए अपा की रंगी मुला रहांगे करता है आपा एदा नाखी नू च्राइन करता है यह सद्धे को ट्राइंकल रहा हो गिया ते जस्ता नाखा एदा एदा नाखी बीसी एद्ध आप सिक्स पांट फईव दियार कलाई थी शिक्स पांट फाइव दिखांगे उन्जसता पार कंस्ट्रक्शन बनाईया थिया उसे ताइए इननों लिखते रूपरे दिखांगे इता अनागी राखता है आपा X इंजिस्तार डाइग्राम पर बनाई है उसी तरह पर लिखी जाने है ठीक है पहला किता है राफ स्केच बनाई है ना फॉस्त वी ड्राइड राफ स्केच बिद गिवने मेजर्स सेकंड ड्राइड लाइड सेग्मेंट बी सी ओफ लेंध सिक्स पॉइंट पाइड सेंटिमेटर नेक्स्ट किता पर एट बी ड्राफ बी एक्स मेकि अन एंगल ओफ 110 डिग्री बिद बीस ठीक है बच्चे जिसता डाइग्राम बनाई है उससे तरह ही मैं डिखे आवाना हां जिए बी एज सेंटर डाइंड आरफ रेटेश 6.5 सेंटिमेटर इट क्ट्स बीस एड पॉइंट एड पॉइंट एड ज्वाइन एक्ट्वाइड आइज सेग्राइड एबीसी इस नौव टेंट ंएड अज्यो आइड यस के स्ट्रेंग्र वाइन प्वाइड नीक्रा थार्ड संब कंस्ट्रक्टेट रेंगल ABC विच BC 7.5 सेंटीमिटर AC 5 सेंटीमिटर एंगल C 60 डिरी तिया हांज पच्छो पहला पर रफ स्केच चटा ही ता एदे तुश्की वेरे दो साइडा देती है तेके एंगल देता है एदेता एंगल आओ दो साइडा दे विचकार ही बनना चाहिए थी यह एर आप स्केच बनाता मैं सेंटेज में 60 डिरी एंगल बनाता है वहने तो यह पाप फिर त्यार करांगे विच्छों काइदा आपा सेंट पॉइंट पाइव सेंट पॉइंट पाइव सेंटिमीटर दे एकल लाइन अत्रा करांगे त्यांगे कि अधिया नागी रख्या पाव बीसी सेंट पॉइंट पाइव सेंटिमीटर हांजू नपाव सेंटिमीटर दे कि निटिमीटर दे एंगल बनाता है वागे हाँ ठीक हाए शिक्टी डीडर दा एंगल बनाता है त्यार हो गया शिक्टी डीडर दा एंगल कि अधिया थिया पून अपा एक निकारने यह फाइव सेंटिमीटर दे लाइन द्रा करने गया कैन दपावके फाइव सेंटिमीटर दे कर दावांगे कि अधिया थोड़ी इप्थी जान चाहिदी से नहीं कि अब बच्छो इदे विच्चोदी लंगनी चाहिदी से विच्चोदी नहीं लंगनी आप दो बाराट्रा करने लें कि अधि इदे विच्चोदी पास करने चाहिए है कि अधि में रच्चोदी लेज पास कि एका बऽा करने कि यहां थी गई हांची 5 सेंटीमीटर दिया पार के लगोनी यहां आ पई सेंटील आक लगे इन्हों की किता पाम मीट इदा ना गिरात पा एक्स कि एते बेनों मीट करिए पांची ठीटा एकुरे ट्राइंगर ड्राह होगे काड़ी थी बच्छो जिदा ना है गवाब ए बी सी सिस्टी डीर दा एंगर प्राइप पाला ही फाइव सेंटिमीटर थी होना पा का स्ट्रक्शन निखांगे कंस्ट्रक्शन जिता डाइग्राम ना है उसे से तरह पांची देख लेनी है जिस तरह आपा डाइग्राम ना ही उसे से तरह आपा कंस्ट्रक्शन दिखी जाने है फिर क्यी टाइख चल जर्शन ना ही विड़ी देखी देख प्रक्शन जिर्ष इंकल स्ट्रक्शन तरह की प्सक् gट्रक्शनï Katie It cut CX at A, join AB, require triangle ABC is now obtained.